युवराज की बात सुनकर सुहाना उन दोनों को देखते हुए कहती है, मुझे नहीं पता, लेकिन एक अंकल है जो इसी घर में रहते हैं। उन्होंने एक बार मुझसे कहा, क्या मैं उनके साथ बाहर घूमने चलूं? जब मैंने उन्हें कहा कि मैं बाहर नहीं जाऊंगी तो उन्होंने मेरा हाथ पकड़ लिया। सुहाना की बात सुनकर युवराज अनिकेत को देखते हुए कहता है, सुहाना किसकी बात कर रही है अंकल? जहां तक मुझे ऐसा लग रहा है सुहाना अंकल उन्हीं को कह सकती जो हमारे पापा के उम्र के हैं। युवराज की बात सुनकर अनिकेत हैरान होकर कहता है, हमारे घर में ऐसा एक ही इंसान है जो पार्टी में जाता है और वह है मानव भाई। आपको तो पता ही है, नीतू चाची के बेटे मानव भाई ज़्यादातर ऑफिस न आकर पार्टी शार्टी करते रहते हैं। अनिकेत की बात सुनकर युवराज गहरी सांस लेकर कहता है, तुमने सही कहा, हो सकता है सुहाना उसे अंकल कह रही हो। अगर ऐसी बात है तो तुम मानव को वार्निंग दे देना और उसे कह देना सुहाना से दूर रहे। उन दोनों को बात करते हुए देखकर सुहाना एक नज़र उन दोनों को देखी, फिर जल्दी से सोफे पर जाकर बैठ गई, क्योंकि अब उसे अनिकेत का आया हुआ पेस्ट्री खाना था। जैसे ही उसने पेस्ट्री खोला उसका नज़र डब्बे के अंदर पाइनएप्पल पेस्ट्री पर गया। उस पेस्ट्री को देखते ही सुहाना खुश होकर कहती है, अरे वाह, ये तो मेरा मनपसंद पेस्ट्री है। ये कहकर सुहाना पेस्ट्री जल्दी जल्दी खाने लगी। अनिकेत ने ये देखा तो वह खुश होकर युवराज को देखने लगा। वहीं युवराज ने जब सुहाना को देखा तो अचानक से उसका नज़र सुहाना के हाथों पर गया, जहां से खून निकलकर आ रहा था। ये देखते ही युवराज की आंखें छोटी हो गई। वह बिना समय गंवाए तुरंत सुहाना के पास आकर उसके बगल में बैठा। सुहाना ने जब देखा युवराज उसके पास आया है तो वह जल्दी से अपने पेस्ट्री को छुपाने लगी। यह देखकर युवराज उसे देखकर कहता है, मैं तुम्हारा पेस्ट्री लेने नहीं आया हूँ। तुम्हें इतना गहरा चोट लगा है और तुम्हें इस बात की खबर भी नहीं है। तुम्हारे हाथों से लगातार खून बह रहा है और तुम हो कि आराम से पेस्ट्री खा रही हो। युवराज की बातें सुनकर सुहाना का नज़र अपनी चोट पर गया, जहां से लगातार खून बहे जा रहा था। ये देखकर सुहाना युवराज को देखकर हंसते हुए कहती है, ये चोट मुझे तो पता भी नहीं चला ये कब लगी, शायद पौधे लगाते समय लग गई होगी। ये कहकर सुहाना ने युवराज को इग्नोर किया, फिर चुपचाप अपना पेस्ट्री खाने लगी। वहीं जब अनिकेत ने भी देखा सुहाना को चोट लगा है तो वह जल्दी से उन दोनों के पास आया। युवराज ये देखकर हैरान था, इतना गहरा चोट लगने के बावजूद भी सुहाना बड़े आराम से पेस्ट्री खा रही है। शायद इस जगह पर नंदिनी या फिर कोई और लड़की रहती तो अब तक घर को सर पर उठा लेती, दर्द से रोना शुरू कर देती, लेकिन सुहाना तो किसी को कुछ बोली तक नहीं। ये सोचकर युवराज अपने भाई अनिकेत को देखते हुए कहता है, मुझे एक बात समझ नहीं आ रहा है, इतना गहरा चोट लगने के बाद भी सुहाना को दर्द क्यों नहीं हुआ?
जहाँ तक मुझे लग रहा है ये चोट सुहाना को तब लगी होगी जब हम उसके पास थे। लेकिन उस समय अगर किसी को चोट लगे तो वह तुरंत दर्द से चीखने लगता है, पर सुहाना ने एक उफ तक नहीं की। युवराज की बात सुनकर अनिकेत सुहाना को देखकर वह कहता है, आप सही कह रहे हो भाई, मुझे भी ऐसा ही लग रहा है। वैसे हो सकता है उस समय भाभी को दर्द महसूस नहीं हुआ होगा, लेकिन अभी उनको चोट लगी है, आप उनकी चोट पर दवाई लगा दो, मैं अभी मेडिकल बॉक्स लेकर आता हूँ। ये कहते ही अनिकेत जल्दी से टेबल पर रखे मेडिकल बॉक्स को लाकर युवराज को दे दिया। अनिकेत के लाए हुए मेडिकल बॉक्स को लेते हुए युवराज ने अनिकेत से कहता है, ठीक है, मैं तब तक इसको पट्टी कर देता हूँ, तुम किचन में जाकर कुछ टिश्यू पेपर लेकर आओ, क्योंकि मेरे कमरे में टिश्यू पेपर खत्म हो चुके हैं। ये लड़की पेस्ट्री खा खा कर खुद के साथ अब मेरे घर को भी गंदा करेगी। युवराज की बात सुनकर अनिकेत हंसते हुए कहता है, अरे भाई आप भी ना, अगर भाभी को इतना ही मन है पेस्ट्री खाने का तो उन्हें अच्छे से खाने दो। घर में नौकर है, मैं उन्हें कमरे में भेज दूंगा, वो सफाई कर देंगे। ये कहकर अनिकेत से जल्दी से वहां से चला गया। जब युवराज ने देखा उसका भाई वहां से चला गया तो वह एक नज़र सुहाना को देखा जो खुश होकर अपना पेस्ट्री खा रही थी। फिर उसके हाथों को पकड़कर उसके चोट को देखने लगा। उसके हाथों से खून गिरते हुए उसे कपड़े पर भी गिर रहा था। ये देखकर युवराज ने सुहाना को देखा। वही जब सुहाना ने देखा युवराज उसे ही देखे जा रहा है तो वह मुस्कुराते हुए कहती है, अरे मैंने कहा ना, आप फिक्र मत करो, ऐसी चोट मुझे लगती रहती है। जब मैं छोटी थी ना तो मेरी मम्मी भी मुझे ऐसे ही चोट देती थी। मेरे बॉडी पर बहुत जगह पर अभी भी निशान बने हुए हैं, लेकिन मैं उसको छुपा कर रखती हूँ। मैं नहीं चाहती हूँ किसी को भी वह निशान दिखाई दे जिसको मैं अच्छे से जानती हूँ, जिसके पास मुझे रहने से अच्छा लगता है, मैं उन्हीं को ये सारी बातें बताती हूँ। सुहाना की बात सुनकर युवराज ने एक चैन की सांस ले, फिर वह उसके हाथों को रुई साफ करते हुए उसके चोट पर दवाई लगाते हुए कहता है, अच्छा तो इसका मतलब यही है कि तुम मेरे पास रहकर अच्छा फील करती हो। तुम्हें मेरे पास रहने में अच्छा लगता है तभी तो तुम मुझे ये सब बातें बता रही हो, वरना तुम भी मुझे नहीं बताती। युवराज की बात सुनकर सुहाना बच्चों की तरह खिलखिला कर का हंसते हुए कहती है, अरे मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि आप मेरे पति हो ना, दादी ने कहा है कि जो भी बात हो वह सबसे पहले अपने पति को बताना चाहिए। युवराज ने जब सुहाना की बातों को सुना तो वह कंफ्यूज होकर कहा, अच्छा ऐसी बात है तो जब तुम्हें चोट लगी तब तुमने मुझे क्यों नहीं बताया? अगर तुम मुझे उस समय बता देती तो तुम्हारा चोट इतना गहरा नहीं होता, मैं तुरंत तुम्हारे चोट पर दवाई लगा देता। युवराज की बात सुनकर सुहाना मुंह बनाकर कहती है, लेकिन मैं आपको कैसे बताती, मुझे खुद भी पता नहीं चला मुझे चोट कब लग गया, वह तो आपने जब कहा तब मैंने देखा।
सच में, मैं सच कह रही हूँ, मुझे नहीं पता चला। बचपन में जब मम्मी मुझे मारती थी तब मुझे पता चलता था, लेकिन धीरे धीरे उसके बाद मुझे कोई भी चोट लगती थी तो पता नहीं चलता था और वह खुद ही ठीक हो जाता था। मैं उस समय ना कोई क्रीम लगाती थी, ना कोई दवाई लगाती थी और ना ही कोई दवाई खाती थी। सुहाना की बात सुनकर युवराज हैरान कर कहता है, ये क्या बात हुई, तुम कोई रोबोट थोड़ी हो जो तुम्हें चोट लगेगा दर्द नहीं होगा। इंसान का जो बॉडी होता है वह इंसान खुद में फील करता है। जब तुम्हें चोट लगा होगा तो थोड़ा सा ही दर्द महसूस हुआ होगा। युवराज की बात सुनकर सुहाना हंसते हुए कहती है, नहीं मुझे बिल्कुल भी दर्द नहीं हुआ। आपको पता है मैं दूसरों को दर्द में देखकर डरने लगती हूँ। मैंने जो ऑफिस में देखा कैसे उन आंटी को चोट लगा तो मैं डर गई थी। मैं किसी को अगर चोट में देखती हूँ ना तो मुझे ऐसा लगता है जैसे वह चोट मुझे लगी हो। किसी दूसरे को चोट में देखकर मुझे दर्द होता है, लेकिन जब मैं खुद चोट में रहती हूँ तो मुझे दर्द बिल्कुल भी नहीं होता। सुहाना की बातें सुनकर युवराज का अब सर घूमने लगा था। उसे समझ नहीं आ रहा था सुहाना आखिर है क्या चीज़, इतनी कमज़ोर लड़की होने के बावजूद भी उसे दर्द महसूस नहीं होता है। इतना गहरा चोट लगने पर आजकल की लड़कियां तो पूरा घर तो उठा लेती है, यहाँ तक कि तुरंत हॉस्पिटल तक चली जाती है, लेकिन सुहाना एक ऐसी लड़की है जो चोट लगने के बाद भी उसे खुद भी पता नहीं चला उसे चोट लगा है। ये सोचकर युवराज ने जल्दी से उसके हाथों पर दवाई लगाया। फिर पट्टी करने के बाद मेडिकल बॉक्स को बंद करने के बाद सुहाना को देखते हुए कहता है, ब तुम अब यहाँ सोफे पर सो सकती हो और हाँ, सोने से पहले एक बार खुद को साफ कर लेना क्योंकि तुम्हारे कपड़ों पर पेस्ट्री लगा है। युवराज की बात सुनकर सुहाना एक नज़र खुद को देखी, फिर अपना पूरा पेस्ट्री खत्म करने के बाद अपनी जगह से उठते हुए कहती है, मुझे पता है, इसीलिए तो मैंने सोचा पहले मैं अपना पूरा पेस्ट्री खत्म करूंगी। ये कहकर सुहाना बाथरूम की तरफ जाने लगी। जब युवराज ने ये देखा तो वह चुपचाप अपने बेड पर जाकर बैठ गया। युवराज के मन में अभी सुहाना के बारे में ही ख्याल आ रहे थे। वह सुहाना को लेकर बहुत कंफ्यूज हो रहा था। सुहाना बिजनेस के बारे में बहुत अच्छे से जानती है, ये बात उसे पता है सुहाना इतना इंटेलिजेंट कैसे है, लेकिन उसे यह समझ नहीं आ रहा था आखिर इतना कुछ हो जाने के बाद भी सुहाना कुछ रिएक्ट क्यों नहीं करती है। जब कोई खुशी की बात आती है तो वह उस चीज़ को एक्सेप्ट नहीं करती है। बाहर जाने से डरती है, लोगों को देखकर डरना शुरू हो जाती है, दूसरों को दर्द में देखकर खुद दर्द महसूस करती है। ये सब सोचकर युवराज ने गहरी सांस लिया। तभी सुहाना अपने कपड़े बदलकर वापस से कमरे में आई। कमरे में आने के बाद सुहाना ने युवराज को देखा। युवराज को देखने के बाद सुहाना चुपचाप उसके पास आई, फिर उसके बगल में बेड पर जाकर बैठ गई। युवराज ने जब यह देखा तो उसकी बोहे सिकुड़ गया।
क्योंकि उसने सुहाना से कहा था सोफे पर जाकर सोने को, लेकिन सुहाना उसके बेड पर आकर सो रही थी। ये देखकर युवराज गुस्से में कहता है, मैंने तुम्हें कहा था सोफे पर सोने को, तुम मेरे बेड पर क्यों सो रही हो? क्या मैंने तुम्हें कहा यहाँ सोने के लिए? युवराज की बात सुनकर सुहाना एक नज़र उसे देखी, फिर मुस्कुराते हुए कहने लगी, नहीं आपने नहीं कहा, लेकिन कल भी तो मैं आपके साथ सो रही थी, तब आपने मुझे कुछ नहीं कहा, फिर अभी क्यों कह रहे हो? सुहाना की बात सुनकर युवराज उसे देखकर गुस्से में कहा, अभी मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि अभी मैं सोया हुआ नहीं हूँ। कल गहरी नींद में होने की वजह से मुझे पता नहीं चल पाया, और जब मैं सुबह उठा तो मैंने देखा तुम मेरे बगल में सो रही हो। लेकिन इसका मतलब यह नहीं मैं तुम्हें हर समय अपने ही कमरे में रखकर अपने ही बेड पर सोने को कहूँ। तुम जाकर सोफे पर सो जाओ, मुझे बहुत नींद आ रही है। ये कहकर युवराज ने एक नज़र सुहाना को देखा। युवराज की बात सुनकर सुहाना बेड से उठी, फिर चुपचाप सोफे पर जाकर बैठ गई। यह देखकर युवराज ने गहरी सांस लिया। वो सुहाना को बेड से हटाना नहीं चाहता था, लेकिन वह सुहाना के साथ सोना भी नहीं चाहता था। ये सोचकर उसने कमरे की लाइट को बंद किया, फिर अपने बेड पर आराम से लेटने के बाद अपनी आंखों को बंद कर लिया। कमरे की लाइट बंद हो चुकी थी। ये देखते ही सुहाना टेबल पर रखे छोटे से लाइट को ऑन करने लगी, लेकिन वह लाइट ऑन नहीं हो रहा था। ये देखकर सुहाना को अब डर लगने लगा। लाइट को ऑन ना होते हुए देखकर वह जल्दी से सोफे से उठकर बैठ गई, फिर सामने की ओर युवराज को देखने लगी। युवराज की आंखें बंद थी, लेकिन वह अभी सोया हुआ नहीं था। जब उसके कानों में किसी के लंबी लंबी सांसें लेने की आवाज़ आई तो वह जल्दी से अपनी आंखों को खोला तो उसने देखा सुहाना सोफे पर बैठी हुई है। ये देखकर युवराज ने अपने कमरे की लाइट को ऑन किया। जैसे ही कमरे का लाइट ऑन हुआ, युवराज का नज़र तुरंत सुहाना पर गया, जो डर की वजह से सोफे के एक कोने को पकड़कर बैठी हुई थी। सुहाना को ऐसे डरे सहमे बैठे हुए देखकर अचानक से युवराज को याद आया, अंधेरे में रहने की वजह से सुहाना को डर लगने लगता है। ये सोचकर युवराज अपने जगह से उठकर सुहाना के पास आया। सुहाना सुबह के कोने में बैठी हुई थी। जब उसने देखा युवराज उसके पास आ गया है तो वह जल्दी से युवराज के पास जाकर उसको कसकर गले लगा ली। वहीं जब युवराज ने ये देखा तो उसके हाथ हवा में ही रुक गए। वो सुहाना को खुद से दूर नहीं किया था। वह जानता था इस समय सुहाना काफ़ी डरी हुई है, क्योंकि अंधेरे से सुहाना को फोबिया है, जिस वजह से सुहाना को इस समय कुछ भी कहना सही नहीं होगा। ये सोचकर थोड़ी देर के लिए युवराज ने सुहाना को ऐसे ही गले लगा कर रखा। जब दस मिनट बीत गए तब युवराज ने देखा सुहाना अभी तक उससे दूर नहीं हुई है, तो वह सुहाना को खुद से दूर करके कहा, मैं तुम्हारे लिए लाइट रखवाया था तो तुमने उसे ऑन क्यों नहीं किया? युवराज की बात सुनकर सुहाना डरते हुए कहती है, लाइट ऑन कर रही थी लेकिन वह ऑन नहीं हो रहा है, मेरा यकीन कीजिए मैं कोशिश कर रही थी पर वह ऑन ही नहीं हो रहा, मुझे बहुत डर लग रहा है, मैं यहाँ पर नहीं सोऊंगा, आपके पास सोना है, आपके साथ रहना है, वरना वह मुझे लेकर चला जाएगा, मैं आपके साथ रहूंगी। ये कहते कहते सुहाना वापस से युवराज को कसकर गले लगा ली। सुहाना के बर्ताव को देखकर युवराज को अजीब लगा। सुहाना की बातों से ऐसा लगा जैसे बचपन में कोई उसे लेकर जाता था। ये सोचकर युवराज ने टेबल पर रखे लाइट को देखा। लाइट ऑन के बटन ऑन थे लेकिन लाइट ऑन नहीं हुआ। ये देखकर वह समझ गया सुहाना सही कह रही है। ये सोचते ही युवराज ने एक चैन की सांस लेकर सुहाना को खुद से दूर करके कहा, देखो तुम्हें अगर मेरे साथ सोना है तो ठीक है चलो, लेकिन तुम मेरे करीब नहीं आओगी। युवराज की बात सुनकर सुहाना जल्दी से उससे दूर हुई, फिर अपने आंसुओं को साफ करके कहने लगी, हाँ मैं आपसे वादा करती हूँ मैं आपके पास नहीं आऊंगी, लेकिन मुझे आपके पास ही रहना है। ये कहते ही सुहाना बिना युवराज की बात सुने जल्दी से बिस्तर पर जाकर लेट गई। सुहाना को बच्चों जैसी हरकत करते हुए देखकर युवराज ने पहले तो अपने सर को झटका, फिर अपनी जगह से उठकर वापस से बेड के पास आया। उसे सुहाना का बर्ताव काफ़ी अजीब लग रहा था। कभी कभी सुहाना की बातें सुनकर ऐसा लगा था जैसे वो बड़ों जैसी बातें कर रही है, और कभी कभी सुहाना की बातें सुनकर ऐसा लग रहा था जैसे वह फाइव साल की बच्ची हो जिसे कुछ भी समझ नहीं हो। ये सोचकर युवराज ने एक नज़र सुहाना को देखा जो तकिए को कसकर गले लगाकर सो गई थी। ये देखकर वह एक नज़र लाइट को देखा, फिर चुपचाप अपनी आंखों को बंद करके सोने की कोशिश करने लगा। अगले दिन सुबह का समय, कौशल्या गोयल गायत्री गोयल के साथ बैठकर बातें कर रही थी। तभी गायत्री गोयल का नज़र नंदिनी पर गया जो लड़खड़ाते हुए चल रही थी। नंदिनी को लड़खड़ा कर चलते हुए देखकर गायत्री गोयल परेशान भरी आवाज में कहती है, नंदिनी ये तुम्हें क्या हुआ है? तुम्हें जो चोट लगी थी कैची से वो तो ठीक हो चुका था ना? गायत्री गोयल की बात सुनकर नंदिनी को कल का सीन याद आया, कैसे सुहाना की वजह से उसे वापस से चोट लग गया। ये सोचते ही नंदिनी गायत्री गोयल के पास आकर उनके बगल में बैठते हुए कहती हैं, आंटी उस दिन कैची से जो मुझे चोट लगी थी वह तो कब की ठीक हो गई, लेकिन कल सुहाना की वजह से मुझे वापस से चोट लगा। आपको पता है कल जब मैं युवराज के साथ गार्डन में थी तब सुहाना मेरे युवराज को अपने साथ लेकर चली गई, वह भी मेरी नज़रों के सामने से। आप सोचिए मुझ पर क्या बीत रही होगी। आप तो जानती हैं ना मैं युवराज से कितना प्यार करती हूँ। ये सब हो जाने के बावजूद भी मैं इस घर में रह रही है क्योंकि मैं युवराज को खुद से दूर नहीं देख सकती हूँ। युवराज की शादी भले ही हो गई है लेकिन ये बात आप और मैं जानते हैं युवराज इस शादी को नहीं मानता है, लेकिन कुछ लोग हैं जो चाहते हैं युवराज इस शादी को मान जाए। ये कहकर नंदिनी कौशल्या गोयल को देखने लगी। वही कौशल्या गोयल नंदिनी की बातों को समझ चुकी थी। इससे पहले कि कौशल्या गोयल नंदिनी से कुछ कहती तभी गायत्री गोयल एक नज़र कौशल्या गोयल को देखने के बाद नंदिनी से कहती है, तुम सही कह रही हो, लेकिन हम क्या ही कर सकते हैं, यहाँ पर मेरी नहीं चलती है, जिसकी चलती है वही सब कुछ करता है। लेकिन तुम फिक्र मत करो, मैं जानती हूँ युवराज कभी भी उस पागल लड़की से प्यार नहीं करेगा। युवराज आज भी तुमसे प्यार करता है, वह पागल लड़की है जिसको बहुत जल्द हम घर से निकाल देंगे।
गायत्री गोयल की बात सुनकर नंदिनी के होठों पर शैतान बड़ा मुस्कुराहट नजर आने लगा। वो शैतान भरी नजरों से गायत्री गोयल को देखते हुए कहती हैं, मैं जानती थी आंटी कोई मेरा साथ दे या ना दे, लेकिन आप मेरा साथ जरूर दोगी। लेकिन आपको पता है जब सुहाना मेरे और युवराज के पास रहती है तब मेरे साथ कुछ न कुछ होता है। कुछ दिन पहले जब सुहाना पहली बार ऑफिस आई थी उस दिन भी मुझे चोट लग गया था और उस समय सुहाना भी वहीं मौजूद थी। मैंने युवराज से कहा, लेकिन युवराज नहीं मेरी बातों पर यकीन नहीं किया। और जिस दिन मुझे कैंची लगा था उस दिन भी मैं युवराज के साथ बातें कर रही थी। सुहाना ने मुझे युवराज के साथ बातें करते हुए देख लिया था, जिसके बाद जब युवराज वहां से चला गया तो मुझे वापस से चोट लगा। और कल गार्डन में युवराज सुहाना की मदद कर रहा था, ये देखकर मुझे अच्छा नहीं लगा, इसलिए मैं युवराज के पास जाके उसे गले लगा ली तो वह लड़की आकर मुझे और युवराज को दूर कर दी। मुझे काफ़ी गुस्सा आया, लेकिन मैं अपने गुस्से को दबाई क्योंकि मैं जानती थी युवराज सुहाना से प्यार नहीं करता है, वह बस सुहाना के सामने दिखावा कर रहा है। बहुत जल्द वह सुहाना को घर से भी निकाल देगा। जैसे ही युवराज को सुहाना वहां से लेकर गई तभी मेरे पैरों में फूलों वाला कांटा चुभ गया। जब जब सुहाना मेरे पास होती है मुझे कुछ ना कुछ होता है और आपको पता है वह तभी होता है जब मैं युवराज के पास रहती हूँ। मैं आपको गारंटी के साथ रह सकती हूँ, सुहाना कोई पागल नहीं है, बल्कि वह जादू करना जानती है। वह अपने जादू के तरीके से ऐसा कुछ कर देती है जिसे मुझे नुकसान हो जाता है और किसी को कुछ दिखाई भी नहीं देता। उस दिन ऑफिस में भी मैंने युवराज को कई बार कहा, लेकिन युवराज ने मेरी बातों पर यकीन नहीं किया। सबको यही लगता है वह एक बेवकूफ़ है, डरपोक है, लेकिन मैं जानती हूँ वह अपने मासूम चेहरे के पीछे दूसरा चेहरा छुपा कर रखी है जिसके बारे में कोई नहीं जानता है, लेकिन मैं इतने शातिर हूँ कि उसका वह चेहरा भी पहचान चुकी हूँ। नंदिनी ने इतना ही कहा था तभी पीछे से कड़क आवाज आया, मैंने पहले भी तुम्हें कहा था चाहे भगवान भी आकर मुझे कह देगा तो मैं तुम्हारी बातों या फिर किसी की बातों पर यकीन नहीं करूंगा, क्योंकि मैं जानता हूं सुहाना मर जाएगी लेकिन कभी भी ऐसा काम नहीं करेगी। ये कहते हुए युवराज अपने हाथों में घड़ी पहनकर उन सभी के पास आया। उन सभी के पास आने के बाद युवराज अपनी मां को देखते हुए कहता है, आप भले ही सुहाना को पागल कहो, मुझे उससे कोई दिक्कत नहीं है, वह आपको पागल दिख रही होगी लेकिन मेरे लिए वह बहुत कीमती चीज़ है। और हाँ नंदिनी, तुम तुम कह रही हो सुहाना ने तुम्हें मारा है, जो लड़की किसी का खून देखकर इतना डर लगे वह लड़की भला किसी को कैसे मार सकती है। तुम्हें पता है तुम्हें कल चोट लगा तो तुमने इतना बड़ा बवाल खड़ा कर दिया। वहीं कल सुहाना को भी चोट लगा था, वह भी तुमसे ज़्यादा गहरा, लेकिन उसने किसी से कुछ भी नहीं कहा। मैं तुमसे प्यार बहुत करता हूँ, लेकिन इसका मतलब यह नहीं तुम अगर कुछ गलत बोलोगी तो मैं तुम्हारा साथ दूंगा। सुहाना के साथ तुम सबसे ज़्यादा मैं रह रहा हूँ, वह सबसे ज़्यादा मेरे साथ रह रही है। भले ही मैं उसके साथ रहना नहीं चाहता हूँ, लेकिन इन कुछ दिनों से मैं उसे बहुत चुका है।
अच्छे से पहचान। सुहाना को चोट लगा उसके बावजूद भी उसने किसी को कुछ नहीं बताया। वो तो भला था कि मैं और अनिकेत उस समय कमरे में थे, तो सुहाना का चोट हमें दिखाई दे दिया, वरना सुहाना हमें कभी बताती भी नहीं और तुम हल्की सी चोट को लेकर इतना बवाल कर रही हो। तुम कोई छोटी बच्ची नहीं हो जो इतना दर्द नहीं सह सकती हो। अगर तुम्हें चाकू लगा होता दोबारा तो एक समय के लिए मैं सोचता तुम दर्द में हो इसलिए इतना चिल्ला रही हो, लेकिन कांटा चुभ जाना, कैंची लग जाना यह कोई चोट नहीं है। युवराज की बात सुनकर नंदनी हैरान होकर कहती है, ये तुम क्या कह रहे हो युवराज, तुम ऐसा कह भी कह सकते हो। तुम्हें पता है ना मैं कितनी नाजुक हूँ, तुम भी तो मेरा बहुत देखभाल किए हो। सच में युवराज, आज मुझे ऐसा लग रहा है जैसे सुहाना के आने की वजह से तुम बदल रहे हो। तुम मेरे युवराज नहीं हो। ये कहकर नंदनी की आंखों में आंसू आ गए। वो नम आंखों से एक नज़र युवराज को देखने के बाद वहां से चली गई। जब गायत्री गोयल ने देखा नंदिनी रोते हुए गई है तो वह युवराज को देखकर हैरान होकर कहती है, तुम्हें क्या हो गया है? पहले तो तुम ऐसे बिल्कुल भी नहीं थे। सुहाना से तुम नफरत करते हो, जिस लड़की को तुम अपने सामने देखना पसंद नहीं करते उस लड़की को तुमने घर में रखा है, यहाँ तक कि अब तुमने उसे अपने कमरे में रखा है। तुम नंदनी से प्यार करते हो, नंदनी भी तुमसे बहुत प्यार करती है। सोचो उस पर क्या बीत रही होगी जब वह बार बार ये देख रही होगी तुम्हारे कमरे में कोई और लड़की है। सच में युवराज बहुत गलत है, तुम्हें नंदिनी के बारे में सोचना चाहिए। गायत्री गोयल की बात सुनकर युवराज उन्हें देखते हुए कहता है, ये आप कह रही हैं जो खुद कई बार अपने ही पति के पास दूसरी औरत को देख चुकी है। कम से कम सुहाना मेरी पत्नी है, वह उस अधिकार के साथ मेरे कमरे में रह रही है। लेकिन आपका पति वह तो गैर औरतों को लेकर आता और आप कुछ नहीं कहती है, लेकिन आज आपका बेटा अगर अपनी पत्नी को अपने कमरे में रख रहा है तो आपको प्रॉब्लम हो रही है। पहले आप अपना देखिए फिर मेरा सोच लीजिएगा। आप मेरी माँ है इसलिए मैं आपको हजार बार समझाया हूँ, उस इंसान को छोड़ दीजिए। फालतू का आप उस इंसान को घर में रखी हुई हो। अगर आप चाहती हैं सुहाना यहाँ से चली जाए तो सबसे पहले आपको अपने पति को घर से निकालना पड़ेगा, उसके बाद सुहाना यहाँ से जाएगी। ये कहकर युवराज गुस्से में चला गया। युवराज की बातें सुनकर और उसे गुस्से में देखकर गायत्री गोयल की आंखें गुस्से से लाल होने लगी। वही कौशल्या गोयल जो वहां बैठकर यह सब देख रही थी वह अपनी जगह से उठकर मुस्कुराते हुए कहती है, मैंने तो पहले ही कहा था तुम तभी अपना मुंह खोलना जब तुम अपनी तरफ से सही हो। तुम अगर मुझे एक बार कह देती तो मैं अमित को घर से निकाल चुकी होती, लेकिन सिर्फ तुम्हारे वजह से मुझे उस अपने बेटे को घर में रखना पड़ रहा है। ये जानने के बावजूद भी वह तुमसे तो शादी कर लिया है, लेकिन बाहर और औरतों के साथ रंगरलियां मनाता है। संभल कर रहना, कहीं तुम्हारा वह पति दूसरी बीवी और तुम्हारी सौतन ना लेकर आए। फिर पता चला वो और उसकी दूसरी बीवी को तुम्हें ही इस घर से निकाला पड़ा, क्योंकि इस समय इस घर का महारानी मैं हूँ और जो मैं बोलूँगी वही होगा, ये बात भी याद रखना। ये कहकर कौशल्या गोयल वहां से चली गई।
युवराज इस समय गुस्से में ऑफिस में बैठा हुआ था। उसका भाई अनिकेत जब उसे पता चला घर पर क्या हुआ तो वह सब कुछ जानकर हैरान हो गया था। उसे यकीन नहीं हुआ उसका भाई सुहाना की तरफदारी करते हुए अपनी माँ से लड़ेगा। अनिकेत जब युवराज के केबिन में आया तो उसने देखा युवराज गुस्से में लैपटॉप पर काम कर रहा है। युवराज को गुस्से में देखकर अनिकेत उसके पास आकर कहता है, भाई मैं ये क्या सुन रहा हूँ, आपने माँ से ऐसा क्यों कहा? आपको तो पता है ना माँ जब ये सब सुनती है तो उन्हें कितना बुरा लगता है। अनिकेत की बातें सुनते ही युवराज लैपटॉप पर काम करते करते ही रुक गया। उसने एक नज़र अपने भाई को देखा, फिर गहरी सांस लेकर कहा, देखो अनिकेत, जो सच है उसे बोलना सीखना चाहिए। सच भले ही कड़वा होता है लेकिन सच सच होता है। सुहाना मेरी तिजोरी की चाबी है और अगर उसे घर में रखने के लिए मुझे किसी भी हद पार करना पड़ेगा तो मैं हद पार करने से नहीं रुकूंगा। मेरी माँ ने सुहाना को घर से निकालने की बात की, उसके बावजूद भी मुझे उनकी उस बात पर प्रॉब्लम नहीं हुआ। मेरी शादी सुहाना से जैसे भी हुई हो, सुहाना है मेरी पत्नी ही। जब तक मैं उसे तलाक नहीं दे देता हूँ तब तक सुहाना मेरे ही घर में रहेगी। मैं नंदनी को हद करना नहीं चाहता हूँ। मैं जानता हूँ मुझे सुहाना के साथ देखकर उसे अच्छा नहीं लग रहा है, लेकिन उसे भी मेरी बातों को समझना चाहिए। मैं ये सब अपने मतलब के लिए नहीं कर रहा हूँ, बल्कि अपने कंपनी को ऊपर करने के लिए कर रहा हूँ। वैसे नंदनी को बता भी नहीं सकता हूँ सुहाना को मैंने घर में क्यों रखा है। मैं चाहता हूँ सुहाना के बारे में किसी को भी पता ना चले, इसलिए तो मैंने दादी को छोड़कर सबसे कह दिया। सुहाना एक बेवकूफ़ लड़की है जिसे कुछ भी बनाना नहीं आता है। उस दिन वह इसलिए इतना कुछ बनाई थी क्योंकि बस उसे एक ही डिज़ाइन बनाना आता था, जिसके बाद घर में सभी को ऐसा लग रहा है सुहाना को कुछ भी नहीं आता है। तुम्हें तो पता ही है मानव का, वो सुहाना को यूज़ बहुत अच्छे से कर सकता है। सुहाना उसके बातों में भी आ सकती है, जो मैं बिल्कुल भी नहीं चाहता हूँ। भले ही मानव इस कंपनी में मैनेजर का काम करता है, लेकिन है तो वह हमारे ही खानदान का। युवराज की बातें सुनकर अनिकेत को अच्छा नहीं लग रहा था, खास करके ये जानकर उसका भाई सुहाना को अपने मतलब के लिए घर में रखा है। ये सोचकर अनिकेत उदास मन से कहता है, मैं जानता हूँ भाई आप ये सब क्यों कर रहे हो, लेकिन आपको भी एक बार सोचना चाहिए था। नंदनी के बारे में सोचना बंद कीजिए। नंदिनी छोटी बच्ची नहीं है जो हर समय रूठती रहेगी और आप उसे मनाते रहोगे। जब उसे पता है आपकी शादी सुहाना से हो चुकी है तो पीछे क्यों नहीं हो जाती है। अनिकेत की बात सुनकर युवराज गुस्से में कहता है, वह पीछे क्यों होगी जबकि वह मुझसे बहुत प्यार करती है। मैं भी उससे बहुत प्यार करता हूँ। मैं उसे खुद से दूर जाने नहीं दूंगा। सुहाना मेरी पत्नी भले ही है, लेकिन मैंने कभी भी उसे अपनी पत्नी नहीं माना। उसके बारे में सच जानने के बाद मैंने सोचा चलो अगर इतना ही प्रॉब्लम है उसकी ज़िंदगी में तो मैं उसे अपने घर में रखने के लिए मान जाता हूँ। एक तरफ से मेरा भी काम होगा, दूसरा तरफ से सुहाना का भी काम होगा।
सुहाना को बाहर रहने में डर लगता है। उसे घर में रहना है तो अब वह मेरे घर में रह सकती है, लेकिन मेरे घर में रहेगी तो मेरा काम करना पड़ेगा। और रही बात नंदिनी की, नंदिनी मेरी जान है, मैं उसे बहुत प्यार करता हूँ और मैं जानता हूँ पूरा परिवार मुझे धोखा दे सकता है, लेकिन मेरी नंदिनी मुझे धोखा नहीं दे सकती है। युवराज की बात सुनकर अनिकेत को बहुत गुस्सा आ रहा था, जिस वजह से वह गुस्से में युवराज से कहता है, बस करो भाई, नंदिनी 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 कर रहे हो। एक दिन यही नंदिनी आपको इतना बड़ा धोखा देगी जिसके बारे में आपको खुद उम्मीद नहीं होगा। वो लड़की जितना अच्छा दिखती है ना उतनी अच्छी है नहीं, मैं और दादी बहुत अच्छे से जानते हैं। नंदनी तो बस आपके सामने दिखावा करती है, आपको तो मेरी और दादी की बातों पर यकीन नहीं होगा, क्योंकि आपको तो यही लगता है मैं और दादी बस सुहाना भाभी के पीछे रहते हैं। लेकिन बस एक बार वह दिन आ जाए जिस दिन नंदनी आपको धोखा देगी, फिर आपको पता चलेगा मैं और दादी आपसे ऐसा क्यों कहते थे। ये कहकर अनिकेत गुस्से में वहां से चला गया। अनिकेत की बातें सुनकर और उसे वहां से जाते हुए देखकर युवराज गुस्से में अपना हाथ टेबल पर मारते हुए कहता है, ना जाने इस सुहाना ने मेरे भाइयों दादी को क्या खिला दिया है, जिसके बाद से मेरी दादी जो नंदिनी पर यकीन करती थी अब वही नंदिनी पर यकीन नहीं करती है। मैं जानता हूँ नंदिनी थोड़ी हाई फाई क्लास की है, उसे छोटे कपड़े पहनना पसंद है जो मेरी दादी को अच्छे नहीं लगते हैं। इसका मतलब यह नहीं वह बस कपड़े में देखकर लोगों को जज करेगी। मैं जानता हूँ मुझे नंदिनी से प्यार है और मैं ये भी जानता हूँ नंदिनी मुझे कभी धोखा नहीं दे सकती है। उसने इतना ही कहा था तभी उसका नज़र फोन पर गया जिस पर नंदिनी का कॉल आया हुआ था। नंदिनी के मिस कॉल को देखकर युवराज को याद आया आज सुबह में उसने सुहाना की वजह से नंदिनी को बहुत सुनाया था। ये याद करते ही युवराज अपना सर हाथ रखते हुए कहता है, ओह नो, मैं गुस्से में नंदिनी को सुनाकर तो आ गया, लेकिन मैं तो ये भूल ही गया मुझे उसे मनाना भी था। अगर वह मुझसे नाराज रहेगी तो फालतू का घर में और तमाशा होगा। इससे अच्छा यही होगा मैं एक बार नंदिनी से बात कर लेता हूँ। ये कहकर युवराज अपना फ़ोन लेकर वहां से निकला। गोयल मेंशन। सुहाना हॉल में बैठकर टीवी पर कार्टून देख रही थी। उसी समय नंदिनी बहुत अच्छे से तैयार होकर घर से बाहर निकल रही थी। तभी उसका नज़र सुहाना पर गया। सुहाना को हंसते हुए कार्टून देखते हुए देखकर नंदिनी को काफ़ी गुस्सा आ रहा था, क्योंकि उसे सुहाना की मुस्कुराहट देखकर बर्दाश्त नहीं हो रहा था। वह एक नज़र टीवी पर चले कार्टून को देखी, फिर सुहाना के पास आकर कंच कसते हुए कहती है, तुम यहाँ पर बैठकर बच्चों वाली कार्टून देखो और वहाँ पर मैं अपने युवराज के साथ बैठकर रोमांस करूंगी। आज तुम्हारी वजह से सुबह युवराज ने मुझे डांटा था, लेकिन मैं जानती थी मेरा युवराज बहुत जल्दी मुझे मना भी लेगा और देखो अभी वह मुझे खाने पर बुलाया है। आज मैं उसके साथ बैठकर लंच करूंगी और उसके साथ समय बिताऊंगी। ये कहकर नंदनी वहां से गुस्से में चली गई। नंदनी को वहां से जाते हुए देखकर और उसके बातें सुनकर सुहाना वापस से टीवी देखने लगी। उसके एक्सप्रेशन से ऐसा लग रहा था जैसे उसे नंदनी की बातें सुनकर कोई फर्क ही नहीं पड़ा। उसे कोई मतलब ही नहीं हुआ नंदिनी की बातों को सुनने के बाद।
थोड़ी देर बाद युवराज नंदनी को रेस्टोरेंट लेकर आया हुआ था, क्योंकि उसने सोचा था रात में डिनर पर नंदनी को लेकर आएगा, लेकिन वह ये जानता था नंदिनी बहुत देर तक अगर नाराज रहेगी तो फालतू का वह दो तीन दिन तक नाराजगी खत्म नहीं करेगी। इसीलिए उसने सोच लिया था वह जल्दी नंदिनी को मनाने की कोशिश करेगा। युवराज नंदिनी के सामने बैठा हुआ था, लेकिन युवराज के एक्सप्रेशन से लग रहा था जैसे वह खुश नजर नहीं आ रहा है। ये देखकर नंदिनी कंफ्यूज होकर युवराज से कहती है, तुम्हें क्या हुआ युवराज, आज मेरे साथ लंच डेट पर आए हो, लेकिन तुम्हारे चेहरे पर कोई भी मुस्कुराहट नजर नहीं आ रही है। मैं जानती हूँ तुम मुस्कुराते नहीं हो, लेकिन पहले जब तुम मेरे साथ डिनर पर आते थे, लंच पर आते थे, तुम्हारे चेहरे पर एक सुकून दिखाई देता था, लेकिन आज वह सुकून मुझे कहीं भी दिखाई नहीं दे रहा है। क्या तुम्हें खुशी नहीं हो रही है मेरे साथ लंच करने में? नंदनी की बातें सुनकर युवराज गहरी सांस लेकर कहता है, नहीं नंदनी, ऐसे बातें नहीं है, मैं सुहाना के बारे में सोच रहा हूँ, जब तक वह हमारे घर में है तब तक तुम्हें भी बुरा लगेगा, लेकिन मैं क्या करूँ, मैं दादी की वजह से उसे घर से नहीं निकाल सकता हूँ। और मैं जानता हूँ तुम्हें सुहाना को मेरे साथ देखकर अच्छा नहीं लगता है, और ऐसे में मुझे कभी कभी गुस्से में तुम्हें डांटना पड़ता है। आज तो मैंने गुस्से में माँ को भी सुना दिया। सुहाना एक डरपोक लड़की है, बेवकूफ़ लड़की है, उसे दुनिया की कोई खबर नहीं है, और ऐसे में अगर मैंने उसके साथ कुछ भी गलत किया तो दादी मुझ पर बहुत गुस्सा होगी। तुम जानती हो ना मैं अपने बिजनेस को लेकर कितना सोचता हूँ, अगर मेरे बिजनेस को कुछ भी हुआ तो मैं पूरी दुनिया को ख़त्म करने की चाह रखूँगा। युवराज की बात सुनकर नंदनी उसके हाथों पर अपना हाथ रखकर मुस्कुराते हुए कहती है, देखो युवराज, मैं जानती हूँ तुम सुहाना की वजह से बहुत परेशान रहने लगे हो, वैसे भी सुहाना बहुत अजीब है। नंदनी की बात सुनकर युवराज कंफ्यूज होकर कहता है, तुम्हारे कहने का मतलब क्या है? युवराज की बातें सुनकर नंदिनी गहरी सांस लेकर कहती है, युवराज तुम्हें तो याद होगा जब सुहाना पहली बार ऑफिस आई थी तो कैसे मुझे और एक लड़की को चोट लगा था, लेकिन उन सब के बावजूद भी सुहाना को कुछ भी नहीं हुआ, सिर्फ मेरे साथ और उसी लड़की के साथ हुआ। मैं जब जब तुम्हारे पास रहती हूँ, तुम्हारे साथ रहती हूँ तो मेरे साथ कुछ ना कुछ होता है। मुझे ऐसा क्यों लग रहा है सुहाना जादू करना जानती है, वह जादू टोना करके मुझे नुकसान पहुँचाती है, क्योंकि वह तुम्हारे साथ मुझे देखना बर्दाश्त नहीं कर रही है। मैं तो कहती हूँ तुम उस लड़की को पागलखाने भिजवा दो, क्या पता आगे चलकर वो लड़की तुम्हें और तुम्हारे पूरे परिवार को नुकसान पहुंचाए। वह जितनी मासूम दिखती है उतनी है नहीं, तुम एक बार कोशिश करके देखो। वह तुम्हें जितनी मासूम दिखाई दे रही है ना, वह उतनी मासूम तुम्हें दिखेगी नहीं। नंदिनी की बातें सुनकर युवराज अपनी आंखें छोटी करके कहता है, तुम्हें कोई गलतफहमी हुई है नंदनी। सुहाना भले ही डरपोक है, मासूम है, लेकिन जादू करना ये कहाँ की बातें हो गई। जादू करना किसी के बस की बात नहीं होती है, बड़े बड़े लोग भी इसे बहुत मुश्किल से करते हैं। और आजकल तो जादू टोना ये सब कहानियों में होता है, असलियत में नहीं।
सुहाना तुम्हारे साथ ऐसा कुछ भी नहीं कर सकती है और वैसे भी जब भी तुम्हें नुकसान पहुंचा है तब सुहाने मेरी नज़रों के सामने ही रहती है। और मैंने देखा है सुहाना जैसे खड़ी होती है वैसे ही रहती है, एक बार भी नहीं हिलती है। तो भला तुम्हारे साथ कुछ कैसे कर सकती है? युवराज की बातें सुनकर नंदिनी समझ गई थी युवराज उसकी बातों पर यकीन नहीं करेगा, ये सोचकर वह मुस्कुराते हुए कहती है, अच्छा छोड़ो ये सारी बातें, हम यहाँ पर अपने लिए आए हैं तो अपना ही बात करेंगे, वैसे भी काफ़ी समय हो गया है हमारे साथ में टाइम बिताए हुए, आज हम एक साथ टाइम बिताना चाहते हैं। ये कहकर वो युवराज के हाथों को सहलाने लगी। नंदनी की बातें को सुनकर युवराज एक नज़र अपने हाथों को देखा। तभी उसका फ़ोन बजा। फ़ोन पर अनिकेत का कॉल आ रहा था। ये देखकर उसने तुरंत फ़ोन उठाया। तभी फ़ोन की तरफ से अनिकेत ने कुछ कहा जिसे सुनने के बाद युवराज की आंखें हैरानी से बड़ी हो गई। युवराज को हैरान देखकर नंदनी की आंखें छोटी हो गई। वहीं युवराज फ़ोन पर बात करते हुए ही नंदनी के हाथों को छोड़कर बिना उसे कुछ बताए रेस्टोरेंट से बाहर निकल गया। युवराज को ऐसे बाहर जाते हुए देख नंदनी हैरान रह गई। उसे उम्मीद नहीं था युवराज उसे ऐसे रेस्टोरेंट में अकेले छोड़कर जाएगा। ये सोचकर नंदनी गुस्से में दांत पीसकर खुद से कहती, युवराज ये तुम ठीक नहीं कर रहे हो। तुम पहले वाले युवराज नहीं हो। जब से सुहाना तुम्हारी लाइफ में आई है तब से तुम बदल रहे हो। अगर ऐसे ही रहा तो तुम मुझे भूल जाओगे। नहीं, मुझे कुछ भी करके सुहाना को घर से निकालना होगा, वरना वो लड़की मुझसे तुम्हें छीन लेगी। ये कहकर नंदनी गुस्से में वहां से उठकर रेस्टोरेंट से बाहर निकली। वहीं दूसरी तरफ फोन पर अनिकेत से बात करने के बाद युवराज तुरंत घर आ गया। जैसे ही वह घर आया उसने देखा सभी घरवाले एक साथ खड़े हैं। उन सबको एक साथ देखकर युवराज ने कौशल्या गोयल से कहा, क्या हुआ है उसे, कहाँ है वह? युवराज की बात सुनकर कौशल्या गोयल उसे देखते हुए कहती है, युवराज अच्छा हुआ तुम आ गए, मुझे समझ नहीं आ रहा है अचानक से सुहाना ने ऐसा क्यों किया। कौशल्या गोयल की बात सुनकर युवराज ने उन्हें देखकर कहा, लेकिन वह क्यों की, क्या उसे किसी ने उसे कुछ कहा था? युवराज की बात सुनकर कौशल्या गोयल उसे देखकर कहती है, नहीं हमने उसे कुछ नहीं कहा, थोड़ी देर पहले वो आराम से यहाँ बैठकर कार्टून देख रही थी, फिर अचानक से वह अपने कमरे में चली गई। जब हमने देखा काफ़ी समय बाद सुहाना बाहर नहीं आई तो मैं और अनिकेत कमरे में गए। सुहाना हमें कमरे में भी दिखाई नहीं दी तो हमने देखा सुहाना बाथरूम के बाथटब सब में सो रही है। अभी डॉक्टर उसका इलाज कर रहे हैं, अनिकेत भी कमरे में है, तुम चाहो तो वहां पर जा सकते हो। मुझे समझ नहीं आ रहा है अचानक से सुहाना बाथरूम में जाकर क्यों सो गई। कौशल्या गोयल इतना ही कहा था। तभी युवराज बिना किसी की बात सुने जल्दी से अपने कमरे में चले गया।
जैसे ही वह अपने कमरे में आया, उसने देखा सुहाना बेड पर लेटी हुई है और उसकी आंखें बंद है। डॉक्टर सुहाना का इलाज कर रहे थे। ये देखकर युवराज अनिकेत के पास आया। अनिकेत ने जैसे ही युवराज को देखा तो वह परेशान होकर कहने लगा, भाई देखो ना, पता नहीं भाभी को क्या हो गया। जब मैं कमरे में आया तो मैंने देखा भाभी बाथरूम में सो रही थी। अचानक से भाभी बाथरूम में, मुझे कुछ भी समझ नहीं आ रहा है। अनिकेत को परेशान देखकर युवराज गहरी सांस लेकर कहता है, तुम फिक्र मत करो, डॉक्टर उसका चेकअप कर रहा है। युवराज ने इतना ही कहा था तभी डॉक्टर सुहाना को इंजेक्शन लगाने के बाद युवराज को देखते हुए कहते हैं, मिस्टर गोयल, इन्हें ठंड लगी हुई है। जब इन्हें ठंड पानी से इतनी ही एलर्जी है तो फिर यह इतनी लापरवाह कैसे हो सकती है? ऊपर से इनके बॉडी के कई हिस्सों पर चोट के निशान भी हैं, जिसको देखकर साफ पता चल रहा है उसका इलाज कभी भी नहीं करवाया गया है। ऐसे में इनके बॉडी में बहुत सारे इन्फेक्शन फैल चुके हैं। इतनी बड़ी लापरवाही आप लोगों को नहीं करनी चाहिए। आपको पता भी है इस लापरवाही का नतीजा क्या हो सकता है, इनकी जान भी जा सकती है। डॉक्टर की बात सुनकर युवराज अनिकेत एक दूसरे को देखने लगा। युवराज को हैरानी हो रही थी सुहाना के चोट के बारे में सुनकर। उसे बिल्कुल भी पता नहीं था सुहाना के बॉडी पर जितने भी चोट के निशान हैं उस पर कभी भी इलाज नहीं करवाया गया। हालांकि कल सुहाना ने उसे बताया था उसे कई बार चोट लगा है, लेकिन उसे उस चोट का एहसास नहीं हुआ। ये सब सोचकर युवराज डॉक्टर से कहता है, डॉक्टर, ये लड़की को आए हुए हमारे घर में कुछ दिन हुए हैं, तो हमें कैसे पता चलता है इसे चोट लगी है या नहीं? और ऊपर से इस लड़की ने खुद कहा है इसे जो भी चोट लगता है उसका दर्द इसे महसूस नहीं होता है। तो अब आप ही बताएं, जब इसे खुद ही दर्द महसूस नहीं होता है तो ये हमें कैसे बताएंगी? वो तो कल मैंने इसके हाथों पर चोट के निशान देख लिया था तो मैं इसके हाथों पर दवाई लगा दिया, लेकिन इसने मुझे कभी नहीं बताया अपनी और चोटों के बारे में। मुझे एक बात बिल्कुल भी समझ नहीं आ रहा है, इस लड़की को जब लगता है तो उसके बावजूद भी इसे दर्द महसूस क्यों नहीं होता है? इतना गहरा चोट लगने के बाद भी इसे कोई दर्द महसूस नहीं हुआ, ऐसा कैसे पॉसिबल है? युवराज की बातें सुनकर डॉक्टर हैरान रह गया। उसे यकीन नहीं हो रहा था। सुहाना के बारे में ये सब जानकर वह हैरान होकर युवराज को देखते हुए कहते हैं, क्या कहा आपने, इन्हें चोट लगती है और इन्हें खुद ही दर्द महसूस नहीं होता है? ये तो बहुत क्रिटिकल प्रॉब्लम लग रही है। आई I mean mean, आजकल नॉर्मल इंसान को हल्की सी इंजेक्शन भी लग जाए तो वो इंसान उसमें भी चिल्लाने लगता है, और आप कह रहे हैं इनको गहरी चोट लगती है तो उसमें भी इन्हें दर्द नहीं होता। डॉक्टर की बात सुनकर युवराज गहरी सांस लेकर कहता, जी आप सही समझे, इसीलिए तो मैं आपसे पूछ रहा हूँ, क्या कभी आपको ऐसा पेशेंट मिला है जिससे इस तरह की प्रॉब्लम हो? क्योंकि मैंने अपनी लाइफ में पहली बार एक ऐसे इंसान को देखा है जिसको चोट लगने पर दर्द महसूस नहीं होता।
युवराज की बात सुनकर डॉक्टर ने सुहाना को देखा। सुहाना की आंखें अभी भी बंद थी। ये देखकर डॉक्टर युवराज को देखते हुए कहते हैं, देखिए मिस्टर गोयल, मैं तो आज तक ऐसे पेशेंट का इलाज नहीं किया और ना ही मेरे पास ऐसे पेशेंट आए हैं। लेकिन हाँ, मैंने एक किताब में पढ़ा था ऐसे इंसान होते हैं, बट वह बचपन से ऐसे नहीं होते हैं, बल्कि उनके साथ जो हादसा होता है वह उनको ऐसा बना देता है। शायद इनके अतीत में ऐसा कुछ हुआ होगा जिसके बाद ये दर्द सहना या फिर किसी को दर्द में देखना, इन सब से कोई फ़र्क नहीं पड़ता होगा। और ऐसे लोग ज़्यादातर लोगों से बहुत डरते हैं। दूसरों को चोट में देखकर इनको ऐसा लगता है जैसे वह चोट उनको लग रही है, और जब खुद की बॉडी पर चोट लगेगी तब उनको पता भी नहीं चलता है। डॉक्टर की बात सुनकर युवराज हैरान होकर कहता है, एग्जैक्टली सुहाना के साथ भी ऐसा ही होता है। सुहाना को कल चोट लगा था, उसने किसी को कुछ भी नहीं बताया, यहाँ तक कि उसने खुद कहा वह चोट उसे कब लगा पता भी नहीं चला, बल्कि उसका वह चोट काफ़ी गहरा था। और वहीं दूसरी तरफ जब घर में किसी को चोट लगता है तो वह उस चोट को देखकर डरने लगती है, यहाँ तक कि वह बाहर जाने से भी डरती है, लोगों को देखकर वह पीछे हट जाती है। युवराज की बातें सुनकर डॉक्टर गहरी सांस लेकर कहते हैं, इसका मतलब यही है ऐसे कुछ लोग हैं जिससे ये बहुत डरती है। जैसे मैंने एक किताब में पढ़ा था, उसमें यह भी लिखा था जो उस तरह के पेशेंट होते हैं उनको ऐसे प्रबल में सबसे ज़्यादा डर पुलिस, आर्मी, डॉक्टर से डर लगता है। खास करके जब उस पेशेंट को पता हो उसके सामने खड़ा इंसान पुलिस, डॉक्टर, आर्मी हो। जरूरी नहीं कि उस पेशेंट को उन तीनों से डर लगे, हो सकता है उन तीनों में से कोई एक ही ऐसा हो जिससे उस पेशेंट को डर लगता है। वैसे आप पता करके देखिए इनको सबसे ज़्यादा किस इंसान से डर लगता है, पुलिस, डॉक्टर या फिर आर्मी ऑफिसर। जिस इंसान से इन्हें डर लगेगा समझ जाएगा अतीत में ज़रूर उसी इंसान के साथ इनका कुछ हुआ होगा जिस वजह से वह वैसे इंसान को देखकर डरती है और अनजान इंसान में भी उसी को देखती है। और हाँ, मैं आपको रिपोर्ट के जरिए ज़्यादा कुछ बता नहीं सकता क्योंकि इनको उतनी कोई बीमारी नहीं है, लेकिन इसके बॉडी पर चोट है वह इनकी बीमारी का कारण बन सकती है। तो आगे से ध्यान दीजिएगा। मैं अभी कुछ दवाई देकर जा रहा हूँ जिसे आप दिन में करीबन चार बार इनके उस चोट पर लगाएगा, क्योंकि यह चोट बहुत पुराना है और इन्फेक्शन फैल चुका है। डॉक्टर की बात सुनकर युवराज ने अनिकेत को देखा जो परेशान भरी नजरों से उसे देखा था। फिर डॉक्टर को देखते हुए कहता है, इतना कुछ हुआ तो क्या ये बात सुहाना को याद रहेगा? क्योंकि उसका बाथरूम में जाकर सो जाना वह भी ठंडे पानी में, ये रिस्क वाली बात होती है, क्योंकि एक तो वह इंसान खुद ऐसा करता है या फिर गलती से वह बाथटब में गिरता है। युवराज की बात सुनकर अनिकेत उसे देखकर कहता है, पर भाई अगर भाभी फिसल कर गिरती तो वहां पर कुछ ऐसे निशान बनते।
जब मैं बाथरूम गया तो मैंने देखा भाभी बड़े आराम से सो रही है, ऐसा लग रहा था जैसे वह खुद बाथटब में गई हो। क्योंकि आमतौर पर जब कोई इंसान फिसल कर गिरता है तो वो उल्टे तरीके से गिरता है, ना कि बड़े आराम से सोते हुए। और भाभी को जब मैंने देखा वह बड़े आराम से सो रही थी, तो इसका मतलब यही है भाभी खुद अंदर गई थी। यहाँ तक कि पानी भी भर चुका था जो उनकी आंखों तक पहुंच चुकी थी। अब तो भाभी उठेगी तभी हमें पता चल सकता है आखिर उन्होंने ऐसा क्यों किया। अनिकेत की बात सुनकर युवराज सोच में पड़ गया, क्योंकि यह बात तो सच था, सुहाना फालतू का सुसाइड करने की कोशिश नहीं करेगी और ऐसे में उसका खुद बाथटब अंदर जाना यह कोई इत्तेफाक नहीं हो सकता है। जरूर कोई बात है जिस वजह से सुहाना को ऐसा कदम उठाना पड़ा। ये सोचकर युवराज डॉक्टर से कहता है, ठीक है डॉक्टर, आपने हमें इतना बताया, मैं इस बारे में सोचूंगा। और हाँ, जिस किताब के बारे में आप बात कर रहे हैं वो किताब आप मुझे भिजवा दीजिएगा, मुझे उस किताब पढ़कर पता करना है ऐसे पेशेंट को कैसे संभाला जाता है। जैसा कि आपने कहा है सुहाना के साथ अतीत में कुछ हुआ होगा, तो यह मैं गारंटी के साथ कह सकता हूँ, इसके साथ अतीत में बहुत कुछ हुआ होगा। फिलहाल जिसके बारे में मुझे बिल्कुल भी पता नहीं है, लेकिन अब मैं पता करवा कर रहूँगा। युवराज की बात सुनकर डॉक्टर मुस्कुरा कर कहते हैं, वेल ये तो अच्छी बात है, मैं फ़िलहाल के लिए चलता हूँ, अगर कोई दिक्कत हुई तो आप मुझे कॉल कर दीजिएगा, मैं तुरंत यहाँ आ जाऊँगा। वैसे इनका अभी आपको ध्यान रखना पड़ेगा और हाँ, इनको फ़िलहाल के लिए दो दिन तक मीठा खाने मत दीजिएगा। वैसे तो मैं सब कुछ लिख दिया हूँ, आप एक बार उसे पढ़ लीजिएगा। ये कहकर डॉक्टर मुस्कुराकर कमरे से बाहर निकल गया। जैसे डॉक्टर वहां से गए तभी अनिकेत युवराज को देखते हुए कहता है, आपको क्या लगता है भाई भाभी ने ऐसा क्यों किया होगा? आप और मैं ऑफिस में थे, मैं कुछ काम से घर आया था, तभी मैंने सोचा एक बार भाभी से मिल लूँ, तो मुझे भाभी ऐसे मिली बाथरूम में। वैसे कहीं मानव भाई ने तो कुछ नहीं किया जिस वजह से भाभी ने ऐसा कदम उठाया, क्योंकि कल भाभी ने कहा था मानव भाई उससे बदतमीजी से बातें कर रहे थे और आप मानव भाई को बहुत अच्छे से जानते हो, वो कैसा इंसान है, भले ही इस घर में उसे हम रखे हैं, लेकिन ये बात आप भूल नहीं सकते हैं वो लड़कियों के साथ कैसा व्यवहार करते हैं। अनिकेत की बात सुनकर युवराज बेड पर बैठते हुए सुहाना को देखा, फिर अनिकेत से कहता है, नहीं मानव ऐसा काम नहीं करेगा, मैं जानता हूँ मानव लड़कियों के साथ गंदा व्यवहार करता है, लेकिन वह सुहाना के साथ ऐसा कुछ भी नहीं करेगा, खास करके तब तक जब मैं सुहाना के साथ हूँ। मुझे ये कुछ और ही दिखाई दे रहा है, जरूर सुहाना हमसे कुछ पा रही है जो बताना नहीं चाहती है, लेकिन मैं पता करके रहूंगा आखिर वह ऐसा क्या छुपा रही है जो मुझे पता नहीं चल पा रहा। सुहाना का यूं बाथरूम में जाकर सो जाना और खुद को नुकसान पहुंचाना, यह कोई जानबूझकर भी खुद के साथ नहीं करता है। ये कहकर युवराज सुहाना को देखने लगा। युवराज की बात सुनकर अनिकेत कंफ्यूज होकर कहता है, आपके कहने का मतलब क्या है, मुझे कुछ समझ नहीं आया। अनिकेत की बात सुनकर युवराज गहरी सांस लेकर कहता है, वह सारी बातें मैं तुम्हें बाद में समझाऊंगा, तुम अभी कमरे से बाहर जाओ और कोई सुहाना के बारे में पूछे तो कह देना सुहाना बिल्कुल ठीक है और हाँ किसी को भी मेरे कमरे में आने मत देना, किसी को भी मतलब नंदनी को भी नहीं। युवराज की बात सुनकर अनिकेत हैरान रह गया, लेकिन वह इस समय युवराज से कोई सवाल नहीं कर सकता था। ये सोचकर वह जल्दी से युवराज के कमरे से बाहर निकल गया। अनिकेत युवराज के कमरे से बाहर निकलने के बाद सीधे हॉल में आया। जैसे ही वह हॉल में आया, उसने देखा घर के सभी लोग वहां बैठे हुए हैं। उन सभी के चेहरे पर कोई भी परेशानी नजर नहीं आ रही थी, लेकिन कौशल्या गोयल के चेहरे पर परेशानी साफ दिखाई दे रहा था। ये देखकर अनिकेत मुस्कुराते हुए कौशल्या गोयल के पास आकर कहता है, दादी आप फिक्र मत कीजिए, भाभी बिल्कुल ठीक है, डॉक्टर ने उन्हें दवाई दे दिया है और डॉक्टर ने ये भी कहा है भाभी बिल्कुल ठीक है। अनिकेत की बात सुनकर कौशल्या गोयल चैन की सांस लेकर अनिकेत को देखते हुए परेशान भरी आवाज में कहने लगी, वैसे सुहाना बाथरूम में फिसल कैसे गई? जहां तक मैं जानती हूं युवराज के बाथरूम का मार्बल इतना स्तर नहीं है जिससे कोई भी इंसान फिसल जाए। कौशल्या गोयल की बात सुनकर अनिकेत ने उन्हें देखा। इससे पहले कि अनिकेत उन्हें कुछ कहता तभी गायत्री गोयल मुंह बनाकर कौशल्या गोयल से कहती है, माँ मैंने आपसे कितनी बार कहा है, वो लड़की एक नंबर की बेवकूफ़ है, कोई भी काम उसे ठीक से करना नहीं आता है। जाहिर सी बात है बाथरूम में जाकर पागल वाली हरकत ही करेगी, जिसकी वजह से उसका पैर फिसल गया। गायत्री गोयल की बात सुनकर अनिकेत ने गुस्से में कहता है, क्यों बेकार में आप भाभी के बारे में इतना बेकार शब्द बोलती हो? मैं जानता हूँ आपको भाभी नहीं पसंद, लेकिन इसका मतलब यह नहीं आप कुछ भी बोलोगी। अगर भाई को पता चला आपने वापस से भाभी के खिलाफ कुछ भी कहा तो फालतू का भाई आप पर गुस्सा करेंगे, फिर आप हमें ही कहोगी भाई आपसे प्यार नहीं करते हैं। अनिकेत की बात सुनकर गायत्री गोयल गुस्से में कहती है, तुम कुछ ज़्यादा ही उस लड़की के चमचे बन रहे हो, तुम्हारा भाई तो एक एहसान मानकर उस लड़की को घर में रखा है, अगर वह लड़की बिजनेस प्रपोजल को अच्छी तरीके से नहीं बनाई होती तो मैं आज उस लड़की को घर में रहने तक नहीं देती, लेकिन शुक्र मनाओ उस लड़की का कोई दिमाग मेरे बेटे को काम आ रहा है। गायत्री गोयल की गुस्से भरी बातें सुनकर कौशल्या गोयल चिल्लाते हुए कहती है, बस करो गायत्री, मैं चुप हूँ, इसका मतलब यह नहीं तुम बोलती जाओगी, यह मत भूलो यहाँ पर मेरा राज चलता है। सुहाना का दिमाग तुमसे तो बेहतर ही चलता है, तभी तो आज तक तुम कंपनी के कोई दूसरे में काम नहीं आई। लेकिन सुहाना यहाँ आते ही युवराज की कंपनी की ऊंचाई को बढ़ाने लगी। एक ही बात बार बार दोहराने की जरूरत नहीं है, सुहाना ही युवराज का मदद किया। तुम शायद भूल रही हो युवराज ने क्या कहा था, किसी को भी इस बारे में पता नहीं चलना चाहिए, किसी को भी मतलब घर के बाहर वाले लोगों को, जिसमें नंदिनी भी आती है। अगर नंदिनी को पता चला इस बारे में तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। मैं भूल जाऊंगी तुम हमारे घर की बहू हो और फिर मुझे मजबूर है तुम्हारे पति को बिना तुमसे पूछे घर से निकालना पड़ेगा, क्योंकि मैं जानती हूँ तुम तब तक घर में हो जब तुम्हारा पति इस घर में है। कौशल्या गोयल की गुस्से भरी बातें सुनकर गायत्री गोयल की नजरें नीचे हो गई।
माहौल काफी खराब हो रहा था। ये देखकर अनिकेत वह कौशल्या गोयल के पास आकर उनके को पकड़कर कहता है, दादी आप शांत हो जाए, इस समय आपको गुस्सा करना ठीक नहीं है। मैं जानता हूँ माँ ने जो कहा है वह बहुत गलत था। माँ की तरफ से मैं माफ़ी माँगता हूँ। आज के बाद माँ भाभी के बारे में कोई भी गलत शब्द नहीं कहेगी, यह मेरी गारंटी है। अनिकेत की बात सुनकर कौशल्या गोयल उसे देखते हुए कहती है, आज अपनी माँ को समझा दो, अगली बार से सुहाना के दिमाग के बारे में कोई बात नहीं करेगी। वह कितनी इंटेलिजेंट है वह यहाँ पर सब जानते हैं, लेकिन इसका मतलब यह नहीं बोल बोलकर सभी को बता दिया जाए। ये कहकर कौशल्या गोयल गुस्से में वहां से चली गई। अनिकेत ने देखा उसकी दादी वहां से चली गई तो वह अपनी माँ को देखते हुए कहता है, मॉम आप ही अभी फिलहाल कमरे में जाए, इस समय आप खुद को शांत करने की कोशिश करो। मैं आपसे यह नहीं कह रहा हूँ आप गलत हो, लेकिन थोड़ा सोच समझकर आपको बोलना चाहिए, क्योंकि अब भाभी भी इसी घर के मेंबर है। अनिकेत की बात सुनकर गायत्री गोयल गुस्से में अपनी जगह से उठते हुए कहती है, हाँ मेरी कोई औकात ही नहीं है इस घर में, मैं तो एक नौकरानी की तरह हूँ न इस घर में, तुम लोगों ने मुझे नौकर समझ के रखा है। जब देखो तब चिल्लाते रहते हो, कभी तुम्हारी दादी मुझ पर चिल्लाती है, कभी तुम मेरे बच्चे मुझ पर चिल्लाते हो। मैं आपसे कुछ नहीं बोलूँगी, लेकिन अगर मुझे कहीं से भी पता चला सुहाना मेरे घर को बर्बाद करने के लिए आई है तो मैं भूल जाऊंगी मैं तुम लोगों से प्यार करती हूँ। उस समय बिना माँ किसी से पूछे सुहाना की ऐसी हालत करूंगी, ऐसी हालत करूंगी जिसका अंदाजा तुम में से किसी को नहीं होगा। ये कहकर गायत्री गोयल गुस्से में वहां से चली गई। गायत्री गोयल की बात सुनकर अनिकेत अपना सिर पीट लिया। उसे अब समझ नहीं आ रहा था अपने परिवार को कैसे समझाएं, क्योंकि अब उसका खुद का परिवार ही एक दूसरे से लड़े जा रहा था। वही नीतू गोयल जो गायत्री गोयल के पास ही बैठी हुई थी, जब उन्होंने देखा कैसे अनिकेत परेशान होकर अपनी मां को जाते हुए देख रहा है, तो वह मुस्कुराते हुए अनिकेत से कहती है, तुम फिक्र मत करो, मैं जानती हूँ इस समय अपने परिवार की हालत को देखकर तुम्हें अच्छा नहीं लग रहा है, लेकिन कोई बात नहीं, बहुत जल्द हमारा परिवार भी एक हो जाएगा। नीतू गोयल की बात सुनकर अनिकेत मुस्कुरा कर कहता है, चाची आपने जो कहा है अगर वह हो गया तो अच्छी बात है, वरना आपको तो पता ही है भाई का गुस्सा कितना भयानक है। अगर उन्हें अंदाजा हुआ घर में लड़ाई चल रही है, वह भी सुहाना भाभी को लेकर, तो वह बहुत गुस्सा करेंगे, हो सकता है वह गुस्से में घर छोड़कर चले जाएंगे। खैर आप मेरी बात को समझ रही है, मुझे बहुत अच्छा लगा, आप कोशिश कीजिएगा माँ को समझाने की, I hope माँ आपकी बात समझ जाए। ये कहकर अनिकेत एक नज़र नीतू गोयल को देखकर वहां से चला गया। अनिकेत को वहां से जाते हुए देखकर नीतू गोयल के चेहरे पर शैतान भरा मुस्कुराहट नजर आने लगा। वह मुस्कुराते हुए एक नज़र अनिकेत को देखी, फिर चुपचाप वहां से चली गई। वहीं दूसरी तरफ युवराज का कमरा। युवराज अपने कमरे में बेड पर बैठकर लैपटॉप पर कुछ देख रहा था। तभी उसे महसूस हुआ कोई उसके हाथ को पकड़ने की कोशिश कर रहा है। यह महसूस होते ही युवराज ने अपना सर घुमाकर सुहाना को देखा।
सुहाना उठ चुकी थी, ये देखकर युवराज अपने लैपटॉप को साइड किया, फिर सुहाना को देखते हुए कहने लगा, तुम उठ गई। युवराज की बात सुनकर सुहाना बेड पर ठीक से बैठते हुए मुस्कुरा कर कहती है हाँ मैं तो उठ गई, लेकिन आप तो अपनी गर्लफ्रेंड के साथ बाहर लंच पर गए थे ना, तो फिर आप मेरे साथ यहाँ क्या कर रहे हो? अगर आपकी गर्लफ्रेंड ने देखा आप मेरे साथ बैठे हुए हो तो वह फिर से मुझ पर इल्ज़ाम लगाएगी जो मैंने किया भी नहीं होता है, वह उनके बारे में भी बोलती रहती है। सुहाना की बात सुनकर युवराज गहरी सांस लेकर कहता है, तुम उसकी फिक्र मत करो, नंदनी मुझसे बहुत प्यार करती है, मैं उसे समझा दूंगा तो समझ जाएगी। लेकिन तुम मुझे ये बताओ, जब मैं तुम्हें कमरे में सोने का परमिशन दे दिया था तो तुम बाथरूम में सोने के लिए क्यों गई थी? युवराज की बात सुनकर सुहाना कंफ्यूज होकर कहती है, बाथरूम में सोने के लिए मैं बाथरूम में सोने के लिए भला क्यों जाऊंगी, जबकि मेरे पास इतना अच्छा कमरा है, मैं पागल थोड़ी हूँ जो बाथरूम में जाकर सो जाऊंगी। सुहाना की बेतुकी बातें सुनकर युवराज हैरान रह गया, क्योंकि अगर सुहाना गलती से भी बाथरूम में सोने की कोशिश करती तो उसे याद रहता, पर यहाँ तो सुहाना ऐसे बात कर रही है जैसे उसे खुद भी पता नहीं था वह बाथरूम में जाकर सो रही थी। ये सोचकर युवराज हैरान होकर कहता है, तुम्हें लगता है कुछ भी याद नहीं? जब मैं घर आया तो मुझे पता चला तुम बाथरूम में सो रही थी, वह तो सही समय रहते अनिकेत तुमसे मिलने के लिए आ गया था तो उसे तुम बाथरूम में सोती हुई मिली। युवराज की बात सुनकर सुहाना सोच में पड़ गई। जहां तक उसे याद था, लास्ट टाइम वह नीचे बैठकर कार्टून देख रही थी, उसके बाद तो वह वहीं सो गई। ये सोचकर सुहाना हंसते हुए कहती है, आप मजाक कर रहे हैं ना? क्योंकि मुझे याद है मैं लास्ट टाइम कार्टून देख रही थी और उसी समय आपकी गर्लफ्रेंड नंदिनी भी बाहर जा रही थी, उसने मुझे बताया था वह आपके साथ बाहर लंच करने जा रही हैं। वह चली भी गई, उसके बावजूद भी मैं वहाँ कार्टून देख रही थी, फिर मैं बाथरूम में कैसे सो सकती हूँ? मैं कार्टून देखते देखते सो गई थी, लेकिन आपको पता है जब मैं सो रही थी तब मुझे एहसास हुआ जैसे बहुत सारा पानी मेरे ऊपर आ रहा है और मैं पानी के अंदर जा रही हूँ। लेकिन वह सपना था, क्योंकि मैं जानती हूँ मैं तो आपके घर पर हूँ, तो फिर मैं पानी के अंदर कैसे जा सकती? आपका घर समुंदर थोड़ी है जहाँ पर बहुत सारा पानी आएगा। अगर समुंदर होता ना आपके घर में तो मैं रोज आपके घर में पानी के अंदर कूदने जाती, उसमें मस्ती करती, लेकिन आपका घर तो बहुत बोरिंग है, यहाँ पर कुछ भी नहीं है जिसे देखकर मुझे अच्छा लगे। सुहाना के बच्चों जैसी बातें सुनकर युवराज हैरान पर हैरान होते जा रहा था। उसे समझ नहीं आ रहा था सुहाना ऐसी बातें क्यों कर रही है। आमतौर पर अगर सुहाना की जगह कोई भी लड़की होती है तो उसे सब कुछ याद होता या सुहाना को भी याद होता, लेकिन सुहाना तो साफ कह रही है वह नीचे कार्टून देखते देखते सो गई।
ये सब सोचकर ना जाने क्यों युवराज को सुहाना के लिए बहुत अजीब लग रहा था। उसे ऐसा लग रहा था जैसे सुहाना को कोई बीमारी है। ये सोचकर अचानक से युवराज को डॉक्टर की बात याद आया। वह तुरंत सुहाना को देखते हुए कहता है, अच्छा वह सब तो ठीक है, चलो मान लिया तुम कार्टून देखते हुए ही नीचे सो गई थी, लेकिन तुम्हारे बॉडी पर कई हिस्सों पर निशान है जिसे देखकर ऐसा लग रहा है जैसे उस चोट पर कभी क्रीम नहीं लगाया गया, कभी दवाई यूज नहीं हुआ। डॉक्टर ने जब देखा तो उन्होंने कहा, यह इन्फेक्शन फैल चुका है, जब तुम्हें चोट लगा था तब क्या तुमने उसका दवाई नहीं लगाया या किसी से तुमने कहा नहीं तुम्हें चोट लगा है? युवराज की बात सुनकर सुहाना अपने टिमटिमाती आंखों से उसे देखते हुए कहती है, मुझे महसूस होगा तभी ना मैं किसी को बताऊंगी। बचपन में मम्मा मुझे बहुत मारती थी, जब वह मुझे मारती थी ना तो मुझे चोट लगता था, मैं रोती भी थी, लेकिन जब से मुझे मार खाने की आदत हो गई तब से मुझे महसूस नहीं होता। आपको पता है घर में जो एक अंकल थे, वो जब मेरे चोट देखते थे तब जाकर मुझे पता चलता था मेरे बॉडी के हिस्सों पर चोट के बहुत सारे निशान हैं। उन्होंने मुझे दवाई भी दिया, लेकिन मुझे दवाई लगाना नहीं आता था, इसलिए मैंने नहीं लगाया। लेकिन इसमें बड़ी बात क्या हो गई, ये तो मेरे लिए बहुत नॉर्मल सी बात है। ये कहकर सुहाना मुस्कुराकर युवराज को देखने लगी।